आप सब का स्वागत है लाइब साइंस के फिर में आप देख रहे हो 7th क्लास की हिंदी का मॉडल पेपर जिसमें आपको ये पता चलेगा कि कितना टाइम दगता है एक्जाम किते गंटे का होता है उसमें मांस किते का होता है चिले शुरू करते हैं देखिए सबी कोश्चन जो आपने व्याख्या करनी है तो इन में से किसी एक के आपको व्याख्या करनी है जहां पर या दिया हुआ होता है उसमें से एक ही करना होता है उसके बाद आता है आपका सेकिंड कोश्चन सोरी बार-बार में ये स्किप हो रहा है निमल कित परशनों के उत्तर कवीताओं के आ लगने लगा तो यह दो-दो माक्स के कुश्चन है तो आपके हिसाब से लाएं बनाकर लिखने हैं कुशन नमबर थ्री है निमलिकित पर्षनों के उत्रपाट के आधार पर लिखें तो कैख है गैग है यह मतलब तीन कुश्चन है हर एक कुश्चन के माक्स जो है तीन है और दिनो कोश्चन आपने करने हैं जैसे ध्यान चंद को हाकी का जादूगर कहा जाता है क्यों सेकिंड कोश्चन लेखिका को निलकंट की कौन कौन सी चेस्टाइं बहुत भाती थी जो थार्ड है मास्टर जी की आवाज कम उची थी विरेलगाडी के बारे में बता रही थे मा बदिसें लोग'm जाल धार चेस्टाइं लसी कोश्चन को दैना है को दिखाते हूं गवाज कि अ niezच़ विपश prototype जीुश्च कजह हना क्या Cup दूसरा दश्च कैसा इस या झालित था ago18 व्हान को नक Laura जीएक बार्ट है और पार्ट के शीर्शक क्या है ठीक है तो इन मैंसे जो कॉशन कै में दिखा हुआ है तो अंसर कै ही करेंगे आप ऐसे नहीं है मैंने जैसे वन टू स्री बोल दिया तो ऐसे नहीं करना आप ने अंसर कै लिखोगे तो ही आपको आपको टीचर अच्छे से मार्क दे पाएगे question number five है नुले कि पर्षनों के उत्तर लिखिए जैसे question number एक है अर्जुन ने अग्यातवाश पूर्ती की सूचना कैसे दी तो one and half marks का मतलब डेड़ नंबर का question है ये स्रिकेशन के ones के लोगों को उनके लोग क्या कहलाते है ठीक है ये एक number का question है फिर है करण की क्या परती गया थी फिर ये भी डेड़ number का question है वरन half marks का उसी इसाफ से आपने answer करना है फिर भीम वहनुमान में क्या रिष्टा था ये एक number का question है फिर भूमी से भारी चीज क्या होती है ये भी number का question है फिर व्याकरंग चुरू हो जाती है question number सद्सक्राइब बश्यक्ति दो दो परियावस्टी शब्द इन परियावस्ट लए जएज़ विब्रे तर्थक शब्द लिखें जैसे उतार का क्या होगा ज का क्या होगा विब्रे, शब्द और छाया क्या होगा फिर है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द लिखो जो कभी ना मरे उसके लिए क्या का लिखा जाएगा एक शब्द जिसका पार ना हो उसके लिए एक शब्द क्या हो सकता है यह लिखना है फिर रहता है लिंग बदलिए महोदय का लिंग बदल कर क्या लिखेंग है ठीक है इस तरह से लिखोगे तो अच्छे से मांक्स मिलेंगे अपको फिर है शादी के दिनों में डैश की मांग बढ़ती जाती है किसकी मांग बढ़ती जाती है घोडी या घोडियें तो इस ही option आपने चूज करना है सारे डैश खेल रहे हैं आज डैश को मानवता की फिक यहादा कि याद आती है मुझे बचपन की अबालक काल की क्या लिखोगे सही जो अनसर अब लिखना है अपको विज्यान के बारे में कि हमारे लिए यह अभिशाप है या यह वर्दान है किसी एक विशय पर अनुछेद लिखे जैसे सवच्छ भारत पे लिख देंगे या फिर आदर्श सिक्षक पे लिख देंगे या कोई और टोपिक हो सकता है राजनीती सिसंबंदित हो सकता है फिर पत्र लिखना आ सकता है आपको छे नंबर का ज्यादा का कर सकते हैं डिपेंड करता है कि कोश्चन अनसर की से प्राधान अचारिया को पत्र लिख कर फीस माफी के लिए विधन कर सकते हैं आप पुली स्थाने में के अध्यक्ष को चोरी की रिपोर्ट लिख कर दीजिए ठीक है तो इस तरह से पत्तर लिखना भी आपको आना चाहि देख लो यहां पर मैं एक मिनट के लिए वीडियो को रोक देती हूं उसके बाद इसका जो बचा हुआ हिस्सा है क्योंकि यह 15 कोश्चन है देख लो हर एक कोश्चन का एक मांक है क्योंकि आपने इनी में से टिक करना है एक जैसे लेखक ने कंचों की तुलना किस से की थी क्या लड़ू से खै बेर से गय जामूं से घय आवले से तो किस से की थी यह बताना है तो क्योंकि वह 15 कोश्चन है बारा का तो इसमें 6 कोश्चन है जैसे आंख मेतिन का पढ़ने प्रकवी की क्या दाशा हो गई थी यह बताना है तो इदी में से एक उप्शन लिखने पर यह आपको एक नमबर मिल जाएगा और जादा कुछ इसमें परिशान होने की जरुरत नहीं क्योंकि यह आपकी बुक से ही लिया गया है सब जैसे 15 वाला कोश्चन है धनराज फिर ले किस राज्य के रहने वाले थे तो हर्याना के या पंजाब के अमध्यपर्देश के महरा सब एक उप्शन चोज़ करने पर ही आपको अच्छे मांक्स मिल जाएंगे यह हमारा हिंदी का पेपर था अगर और भी कोई आपकी क्यूरीज है कॉस्चन्स है आपकी रिक्वार्मेंट है तो उसी कहिसाब से कमेंट फुक्स में जाकर जरूर बताना थैंक्यों वोचिंग हम लाइंट से कैफ।